Hello and welcome to Magnet Brains Hindi. मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट अनिल पाटीदार। दोस्तों, आज के इस सेशन में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको सभी प्रकार के वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है। दोस्तों, आप चाहे तो हमारी वेबसाइट Magnet Brains dot com पर जाकर या फिर हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर के इन सभी वीडियो का आनंद उठा सकते हैं। दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग बात करेंगे कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारा विषय है इतिहास, और इतिहास में हमने शुरू किया chapter number nine. Chapter number nine का नाम क्या है? राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन। 1870 के दशक से 1947 तक क्या क्या हुआ, इन सभी बातों पर आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। इसमें से आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा उसका नाम है खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन। महात्मा गांधी के जो दौर चल रहा था भारत में, आंदोलनों का दौर था, क्योंकि आपको पता ना महात्मा गांधी अहिंसा में विश्वास रखते थे। आपको पता है कि महात्मा गांधी सत्याग्रह पर विश्वास रखते थे। उनका विचार था कि अंग्रेजों को बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से हराया जा सकता है। उसी के कुछ एग्जाम्पल है खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन। इन दोनों में ही गांधी जी की काफी अच्छी भूमिका रही। तो ये समझते हैं कि खिलाफत आंदोलन क्या है, असहयोग आंदोलन क्या है। 1920 में अंग्रेजों ने टर्की के सुल्तान, जो जिसका नाम था मुस्तफ़ा कमाल पाशा, ये नाम भी आप ध्यान रखना, टर्की के जो सुल्तान था उसका नाम था मुस्तफ़ा कमाल पाशा। ये मुस्तफ़ा कमाल पाशा को इन्होंने एक संधि थोप दी थी। मुस्तफ़ा कमाल पाशा ये टर्की के सुल्तान थे, खलीफा जिसको कहते थे वहां पर, इन खलीफा पर सख्त संधि थोप दी थी। जिस तरह भारत में जलियांवाला बाग का हत्याकांड की होने पर लोग नाराज हुए थे, वैसे ही वैसे ही इसी तरह इस घटना पर भी भारत के लोगों को भारी गुस्सा आ गया कि यार अब तो ये बहुत हद हो गई, ये हमारे धार्मिक मामलों पर, हमारे इन चीज़ों जिनको हम लोग बहुत रिस्पेक्ट करते हैं उनको छेड़ना शुरू कर दिया था उनने। भारतीय मुसलमान चाहते थे कि पुराने ओटोमान साम्राज्य पर खलीफा का नियंत्रण बना रहे, तो वह खलीफा के दोबारा से पावर में आने के लिए वो चाहते थे कि ऐसा हो, और चूंकि अंग्रेजों ने किया था इसलिए अंग्रेजों का विरोध भारत में भी हो रहा था। खिलाफत आंदोलन के दो नेता थे, एक थे मोहम्मद अली और दूसरे थे शौकत अली। तो मोहम्मद अली और शौकत अली के नेतृत्व में ये भारत में खिलाफत आंदोलन की शुरुआत हुई।
इसका सहयोग गांधी जी ने भी किया। महात्मा गांधी ने इसका समर्थन किया और कांग्रेस से भी आग्रह किया कि जलियांवाला हत्याकांड और खिलाफत में हुए अत्याचार के विरुद्ध मिल करके आप लोग अभियान चलाएं। आपका यह मुद्दा बनता है कि हिंदू और मुस्लिम दोनों एक होकर खिलाफत के खिलाफ भी आप आंदोलन चलाएं और जलियांवाला बाग के खिलाफ भी आप आंदोलन चलाएं। वो ऐसा चाहते थे गांधी जी। और स्वराज की मांग करें अंग्रेजों से कि भाई स्वराज दे दो, आज़ादी दे दो, आप हमें आज़ादी चाहिए, हम ऐसे चुप रहने वाले नहीं हैं। ये महात्मा गांधी का कथन था। 1921 से 1922 के दौरान असहयोग आंदोलन को और भी गति मिली। असहयोग आंदोलन क्या था? असहयोग आंदोलन गांधी जी का सत्याग्रह था। ये सत्याग्रह आंदोलन की सीरीज में ही आता है और इसमें गांधी जी ने कहा कि आप सभी लोग जो ब्रिटिश सरकार में काम कर रहे हैं वो लोग अब ब्रिटिश सरकार का सहयोग ना दे, आप ऑफिस तो जाए लेकिन काम ना करें। अगर आप ब्रिटिश सरकार की कार्रवाई में इस तरह से बाधा उत्पन्न करेंगे तो अपने आप वो हमारी बात मानना शुरू कर देंगे। तो ये खिलाफत आंदोलन भी चला और 1921-22 में असहयोग आंदोलन को काफ़ी गति मिल गई। कुछ लोग जैसे मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास, राजगोपालाचारी और आसफ अली, ये बहुत सारे लोग थे जिन्होंने वका, इन वकीलों ने वकालत छोड़ करके ये असहयोग आंदोलन का साथ दिया कि हम लोग सरकार का सहयोग नहीं करेंगे। उपाधियों को वापस लौटा दिया गया, विधान मंडलों का बहिष्कार कर दिया गया। ये पूरा आंदोलन में यही चल रहा था। जो उपाधि आपको दी गई उसको वापस लौटा रहे, उपाधियों को वापस लौटा दे, लौटाने से क्या होता है? अगर आपको कोई सरकार उपाधि दे रही है और उस उपाधि को आप वापस लौटा रहे हैं तो उससे उस सरकार का डिसरिस्पेक्ट होता है, अपमान होता है। ये अपमान करने लगे। जगह जगह पर लोगों ने विदेशों से आने वाले जो कपड़े होते थे जो इस्तेमाल कर रहे थे, बहुत सारे लोग विदेशी कपड़े पहनते थे। अब देश के अंदर एक ऐसी मुहिम चालू हो गई कि हम तो देश का ही पहनेंगे और अंग्रेजों का पूरी तरह से विद्रोह करते हैं, इसलिए कपड़ों की होली जलाई गई। इसी वजह से क्या हुआ था, 1920 से 1922 के बीच विदेशों से आने वाले कपड़े का आयात अचानक से गिर गया। अब कपड़े जो है वो भारी मात्रा में कम आया, जो आयात होते थे भारी मात्रा में उनमें गिरावट हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि हमने असहयोग आंदोलन के तहत विदेशी कपड़ों का बहिष्कार कर दिया था। अब लोगों की पहल, कुछ और लोगों की, अन्य सामान्य लोगों की पहल भी अलग अलग जगहों पर हुई। जैसे जैसे कई जगह पर लोगों ने ब्रिटिश शासन का अहिंसक विरोध किया, क्योंकि महात्मा गांधी को सब फॉलो करते थे और महात्मा गांधी का कहना था कि कोई भी घटना हिंसात्मक नहीं होना चाहिए, आपको जो भी विरोध करना है अंग्रेजों के खिलाफ बिल्कुल अहिंसात्मक तरीके से विरोध करो, वो उसका रिजल्ट आपको दिखेगा। जैसे खेड़ा और गुजरात में पाटीदार समाज के किसानों ने अंग्रेजों द्वारा थोपे गए भारी लगान के खिलाफ अहिंसक अभियान चलाया।
जो किसान लोग थे, पाटीदार किसान गुजरात और खेड़ा जो एरिया है वहाँ पर गुजरात में होते थे, और गुजरातियों ने क्या किया, अहिंसक आंदोलन चलाया क्योंकि लगान बहुत ज़्यादा था किसानों पर, तो उन्होंने अहिंसक रूप से विरोध किया। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में शराब की दुकानों की घेराबंदी कर ली। उन्होंने बोला कि ये शराब की दुकानें नहीं चलनी चाहिए, ये हमारे समाज को खराब कर रही है, तो शराब की दुकान का घेराबंदी कर लिया। आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में वन सत्याग्रह चला गया, जो असहयोग आंदोलन की सीरीज में उसी में साथ में ये चला दिया गया था। अलग अलग जगह अलग अलग काम हो रहे थे, मतलब पूरे देश में यह आंदोलन फैल गया था। सिंध में, सिंध प्रांत जो पाकिस्तान में आता है, उसमें मुस्लिम व्यापारी और किसान खिलाफत के आह्वान पर बहुत उत्साहित थे। जब खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ तो सिंध प्रांत में रहने वाले मुस्लिम व्यापारी और वहाँ के मुस्लिम किसान काफ़ी उत्साहित थे कि भाई हम तो इस आंदोलन में जुड़ के रहेंगे। बंगाल में भी खिलाफत और असहयोग दोनों आंदोलनों को एक साथ लोग विरोध जो है चला रहे थे और एक गठबंधन में जबरदस्त सांप्रदायिक एकता को जन्म दिया। ये खिलाफत और असहयोग हम लोग एक साथ इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये एक साथ हुए थे देश में। खिलाफत आंदोलन का संबंध मुस्लिम जनसंख्या से था, जबकि असहयोग आंदोलन जो महात्मा गांधी ने शुरू किया था वो दोनों के लिए था, लेकिन दोनों ने मिलजुल के काम किया और ये सांप्रदायिक एकता का एक प्रतीक था। गांधी जी को पता था कि अगर मैं अस मैं खिलाफत आंदोलन को सपोर्ट करूंगा तो सब हिंदू और मुस्लिम एक हो जाएंगे, और आखिर वही हुआ। पंजाब ने सिखों ने भी अकाली आंदोलन ने, पंजाब ने सिखों ने भी एक आंदोलन चलाया, अकाली आंदोलन। उन्होंने गुरुद्वारा पर पुराने जो महंत होते थे उनका जो वर्चस्व था, महंतों के अंडर में थे गुरुद्वारे, उनको वहां से हटाने के लिए आंदोलन चलाया कि महंतों को अब गुरुद्वारा में नहीं रहने दिया जाएगा, अब गुरुद्वारा प्योरली सिख लोगों का होगा, हम ही लोग चलाएंगे इनको। असम में गा, गांधी महाराज की जय एक नाराज गूंज उठा। वहां जब हम लोग भगवान की जय बोलते, किसी भी व्यक्ति की जय बोलते, तो वहां महात्मा गांधी की जय या गांधी महाराज की जय के नारे लगाते हुए चाय बागान के जो मजदूर थे उन्होंने अपनी सैलरी बढ़ाने के लिए तनख्वाह में इजाफा करने की मांग शुरू कर दी और गांधी महाराज की जय नारा चला। मतलब पूरे देश में महात्मा गांधी की ऐसे लहर फैल गई कि हर एक व्यक्ति महात्मा गांधी का सपोर्ट कर रहा था, महात्मा गांधी के आंदोलन से प्रेरित हो रहा था। इस दौर में बहुत सारे असमिया वैष्णव गीत, असम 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 जो देश है ना, राज्य है ना, उस असम राज्य के अंदर असमिश भाषा में या असमी भाषा में वैष्णव गीत में जहाँ भगवान कृष्ण का नाम लेते थे उस जगह पर ये गांधी जी का, गांधी राज का यशगान किया जाने लगा। सोचो महात्मा गांधी को लोगों ने किस हद तक जो है फॉलो किया था और उनसे कितना ज़्यादा इंस्पिरेशन मिली थी। इन्हें एक और नाम दिया गया था जनता के महात्मा। लोगों को उम्मीद थी कि मसीहा के रूप में महात्मा आए हैं और ये महात्मा जो है जनता के महात्मा है। कई जगह पर गांधी जी को एक तरह का मसीहा, एक ऐसा व्यक्ति माना मानने लगे थे जो सभी लोगों को मुसीबतों से और गरीबी से छुटकारा दिला सकते थे। तो महात्मा गांधी को मसीहा के रूप में देखा गया।
गांधी जी चूंकि एकता के समर्थक थे, गांधी जी एकता में विश्वास रखते थे, अहिंसा में विश्वास रखते थे, लेकिन कुछ किसानों को लगता था कि गांधी जी जमींदारों के खिलाफ उनके संघर्ष में मदद देंगे। अब एक तरफ तो अंग्रेजों के खिलाफ पूरे देश में आंदोलन चल रहा है, वहीं किसान कुछ जगह पर, किसान क्या है, अपने ही जमींदारों के खिलाफ वो जो है वो आंदोलन कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि किसानों को लगता है कि जमींदार उनके ऊपर अत्याचार कर रहा है और गांधी जी का उनको समर्थन चाहिए। अगर गांधी जी उनका समर्थन दे देते हैं तो उनको जमींदार के अत्याचार से छुटकारा मिलेगा। पूरा देश अंग्रेजों से परेशान था, लेकिन किसान बेचारे अभी भी जमींदारी सिस्टम से परेशान थे। खेती और मजदूरों को यकीन था कि गांधी जी उन्हें जमीन वापस दिलाएंगे, जमींदार ने जो उनको टैक्स नहीं देने के बहाने छीन ली थी। लेकिन क्या हुआ कि जरूरी नहीं कि महात्मा गांधी जो बोलते थे लोग कई बार वो करते थे। कई बार महात्मा गांधी के नाम पर लोगों ने ये ऐसे काम भी किए जो महात्मा गांधी नहीं चाहते थे। कई बार महात्मा गांधी का नाम लेकर आदिवासियों और किसानों ने ऐसी कार्रवाइयां की जो हिंसक थी, जो गांधीवादी आदर्शों के बिल्कुल अनुरूप नहीं थी। गांधी जी नहीं चाहते थे कि ऐसा हो, लेकिन क्या होता है कि गांधी जब कोई व्यक्ति आपसे अनुरोध करता है तो हो सकता है कुछ लोग उसका विरोध, उसको तोड़ भी दे ऐसे कानून को। तो गांधी जी की जो बातें थी उसको लेकर के बहुत सारे लोग फॉलो करते थे, कुछ लोगों ने नहीं भी किया, गांधी जी का नाम लेकर हिंसा करना शुरू कर दिया। तो दोस्तों इस इस प्रकार हमारा समाप्त होता है ये असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन। दोनों को हमने समझा कि कैसे 1920 से 22 के दौर में ये दोनों चले, कैसे तुर्की के सुल्तान को जब खलीफा पद से विमुक्त किया गया, उन पर संधि थोप दी गई, तो भारतीय मुसलमानों ने विरोध किया और गांधी जी ने भी साथ दिया। दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो सीक्वेंस में नहीं मिल रहे यूट्यूब पर तो घबराने की जरूरत नहीं है, आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है Magnet Brains डॉट कॉम। आप यहाँ जाएंगे तो आपको मिलेगा India's number one hundred percent free online educational platform. यहाँ पर आप अपने टॉप कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हो, जहाँ आपको मिलेगा CBSE class seven to class twelve Hindi medium का ऑप्शन। अब आप यहाँ क्या कर सकते हैं, अपने क्लास एट जो आपको दिखाई दे रही है इसको सिलेक्ट करें। क्लास एट को जैसे सिलेक्ट करेंगे वहाँ आपको ऑप्शंस में आपको क्लास एट के सारे टीचर आ जाएंगे। अब आपको करना क्या है, आपको वॉच now पर जस्ट क्लिक करना है। जैसे आप वॉच now पर क्लिक करोगे आपका वीडियो हो जाएगा शुरू और आप अपना नोट्स बना सकते हैं, अपने वीडियो देख सकते हैं और अपनी कक्षाओं में टॉप भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको एक के बाद एक सीक्वेंस में वीडियो दिखाई देंगे। जैसे ही किसी चैप्टर को आप क्लिक करोगे वैसे ही आपका वीडियो शुरू हो जाएगा। अब क्या था, अब बहुत आसान हो गया आपके लिए, तो विकल्प बहुत अच्छा है। दोस्तों Magnet Brains आप लोगों के लिए लेकर के आया है हंड्रेड परसेंट मुफ्त शिक्षा, जो क्लास सेवन से क्लास ट्वेल्व तक के सभी विद्यार्थियों को दी जाती है। दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो बहुत अच्छे लग रहे हैं तो कृपया कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.